दोस्ते जैसे कि आप सभी जानते हैं कि टीवी पर कई सीरियल तो ऐसे होते हैं जो कि दर्शकों को बहुत पसंद आते हैं क्योंकि उन सीरियल की कहानी और सीरियल में नजर आ रहे कलाकार अपने किरदार को इसकदर पर दर्शाते हैं कि दर्शक उन सीरियल को देखना बहुत जानते हैं कि टीवी पर कई सारे ऐसे सीरिल भी देखने को मिले हैं जिन्हें दर्शकों ने बिल्कुल भी पसंद नहीं किया तो उन सीरिलों को बहुत जल्द ही ओफ एर कर दिया गया आखिरकार वो कौन से सीरिल है और उन सीरिलों को दर्शकों ने किस वजह से नहीं किया पस पर सीरिल में सस्पेंस रखा ही नहीं गया। इसी वज़ा से दर्शकों को सीरिल की कहानी पसंद नहीं आई। यही वज़ा थी कि सीरिल को बहुत जल्द ही ओफ एर कर दिया गया। पर सीरिल में अभिनेता सहबान अजीम और अभिनेतरी सनसेयत नजर आई थी जिन्होंने सीरिल में अपने हर एक अंदास सी दर्शकों का दिल जीतने की खूब कोशिश की। पस सीरिल की कहानी बाकी सीरिल की कहानी से थोड़ी सी हट कर थी जिसके चलते दर्शकों को यह सीरिल पसंद नहीं आया और सीरेल की रेटिंग बहुत ही जाधा गिर गई जिसके चलते ही मेकस को सीरेल बंद करना पड़ा नमबर तीन फनाइश्क में मर जावा फनाइश्क में मर जावा सीरिल में जैनिमाव अगस्ते के किरदार में और अभिनेत्री डीम शेक पाकी के किरदार में नजर आये थे वहीं सीरियल की कहानी दर्शकों को शुरुआत में तो पसंद आई पर सीरियल की कहानी जैसे जैसे आगे बढ़ती गई वैसे वैसे सीरियल की कहानी दर्शकों को बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रही थी और सीरियल की टियार पी घटने लगी इसी बजह से मेकस ने सीरियल को ब पती की मृत्यू हो जाती है फिर उसका लवर उसकी जिंदगी में आता है तो पती की मृत्यू के बाद अपने लवर के साथ इश्क फरमाना लोगों को रास नहीं आया इसी वज़ा से दर्शकों ने सीरिल को पसंद नहीं किया और सीरिल को ओफेर कर दिया गया नमबर पांच बेहत टू सीरिल में जैनिफर विंगिट माया के किरदार को निभाती हुई नजर आई थी जहां सीरिल में यह बहुत ही ज़्यादा नेगेटिव शेड नजर आई थी हाला कि जैनिफर को पहले सभी सीरिल में पॉजिटिव अंदाज में देखा गया था पर इनेह इतना कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं साथ ही टीव इंडरस्टिय से चुड़िया से तमाम खबरों को जानने के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले